इस वक्त हमारे साथ मौझूद है बसना विधान सभा से निर्दलिय प्रत्यासी जगदिस सिदार जी जगदिस सिदार जी के बारे में कल बताया जा रहा था कि इन्होंने कॉंग्रेस का समर्थन किया है और वो अपना जो भी समर्थन होगा कॉंग्रेस को देंगे इस बात में कितनी सचाई है यह भी हम उनके माद्यम से जानना चाहेंगे यह सचाई नहीं है कि मैं कांग्रेस को समर्थन नहीं दिया हूँ मद्दूंगा भी नहीं क्योंकि मैं पूर्वों में भी आप लोगों के मारफद से मैं कहा चुका हूँ कि मैं जब भी इस्टेंड करता हूँ मैं वापस लेने वाला नहीं हूँ क्योंकि मैं जन सेवा में लगतार लगा रहता हूँ और लगा रहूंगा भी क्योंकि मेरे पास मेरे कारेकरता जो हैं बहुत से सहयोग कर रहे हैं और करते रहेंगे अंतर तक करते रहेंगे मैं वापस किसी का नहीं करूगा और हमारे जो कितने कारे करता है और गाउ गाउ से जन समोह जो मिर रहा है हमको समर्थन बराबर हमको समर्थन मिर रहा है और मिलेगा क्या लगता है आपको आपके मैदान में आने से क्या कॉंग्रेस पार्टी को नुकसान उठाना पड़ सकता है बिल्कुल मैं तो जन्सिवा में लगता रहता हूं मेरे को जन्सिवा देखकर के ही मेरे को मैदान में उतारा गया है और इसी प्रकार के वेक्तिया है तो यह जन्सिवा और हमारे समाज की सभी समाज की सभी समाज को मैं लेकर चलता हूं तो मुझे सभी का सिरवाद है और रहे उनका अपने सामने में जो भी चाइस इत रहा है इठ andere आफ OCM waar गती आपकी क्या रहने वाली यह MVC at अपिल करता हूँ और अबील करता है कि मैं में ऑगीसांचा इता हूँ प्रागा किसांचाब मिला है मैं इता हुँ चोटा सा किसान का बेटा हूँ इसलिए मुझे धर्ती पुत्र के नाम से भी प्रकासीत किया है और मैं जन्ता से अबिल करता हूँ कि मुझे ही वोट करें क्योंकि दल बदलने वालों की जगा कहीं नहीं है आज मेरे नहीं रहे तो वो दूसरे के क्या रहेंगे और मैं सभी जनता हूँ सो विश्वाइज दिलाता हूँ कि मैं समर्थन किसी पार्टी को नहीं दिया हूँ और नहीं दूंगा और जनता कोई भी ऐसी अपवाओं बातों से आ करके मुझे उनको गुमराम न करते हुए मुझे ही वोट करें मेरे सभी सम्वानियम आता हूँ बहना हूँ बड़े भाई बुजूर के सभी का अशिर्वाद मेरे उपर रहे है देक्टर चाप जिन्दाबाद जितेगा